नमस्कार, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel शिक्षा सखा पर। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ कक्षा छः विषय विज्ञान का वार्षिक आकलन मार्च 2024 का प्रश्न पत्र। इस वीडियो में हम इस प्रश्न पत्र को हल करेंगे। मैंने अपने चैनल पर और भी प्रश्न पत्र डाले हुए हैं, अगर आप उन्हें देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं भाग के बहुविकल्पीय प्रश्न। पहला प्रश्न है, कमजोर अस्थियां और दंत क्षय किस खनिज की कमी के कारण होते हैं? ए विटामिन ए, बी लोह, सी आयोडीन, डी कैल्शियम। इसका सही उत्तर है डी कैल्शियम। प्रश्न दो, निम्नलिखित में से कौन सा धातुओं का गुण नहीं है? ए कठोरता, बी कुचालकता, सी तन्यता, डी धुति। इसका सही उत्तर है बी कुचालकता। प्रश्न तीन, किसान किस विधि का प्रयोग हल्के भूसे को भारी अन्नकणों से पृथक करने के लिए करते हैं? पहला ऑप्शन है इसका निष्पावन, बी ऑप्शन हस्तचयन, सी थ्रेशिंग, डी चालन। इसका सही उत्तर है ए निष्पावन। प्रश्न चार, पत्ती के हरे चपटे भाग को क्या कहते हैं? ए तना, बी फलक, सी शिरा, डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है बी फलक। प्रश्न पाँच, घुटने में कौन सी संधि होती है? ए कंदुक खल्लिका संधि, बी धुराग्र संधि, बी हिंज संधि और डी है अचल संधि। इसका सही उत्तर है बी हिंज संधि। प्रश्न छः, इनमें से जैव घटक कौन सा है? ए पौधे, सी मिट्टी, डी जल और बी चट्टान। इसका सही उत्तर है बी चट्टान। प्रश्न सात, लंबाई का एसआई मात्रक क्या है? A kilometre, B metre, C centimetre, D millimetre. इसका सही उत्तर है बी मीटर। प्रश्न आठ, दर्पण में प्रतिबिंब किस घटना के कारण बनते हैं? ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन परावर्तन, दूसरा ऑप्शन प्रकीर्णन, तीसरा ऑप्शन अपवर्तन और चौथा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ए परावर्तन। प्रश्न नौ, विद्युत सेल में कितने टर्मिनल होते हैं? ऑप्शन है ए दो, दूसरा ऑप्शन है तीन, तीसरा ऑप्शन है एक और चौथा ऑप्शन है चार। तो इसका सही आंसर है ए दो टर्मिनल होते हैं। प्रश्न दस, निम्नलिखित में से कौन सा चुंबकीय पदार्थ है? ए सोना, बी चांदी, सी लोहा, डी लकड़ी। इसका सही उत्तर है सी लोहा। प्रश्न ग्यारह, संतरा, नींबू, आंवला में कौन सा विटामिन पाया जाता है? पहला है विटामिन ए, दूसरा है विटामिन बी, तीसरा है विटामिन सी और चौथा है विटामिन के। इसका सही उत्तर है सी विटामिन सी।
प्रश्न बारह, इनमें से कौन सा पदार्थ पानी में अविलेय है? ए तेल, बी चीनी, सी नमक, डी दूध। इसका सही उत्तर है ए तेल। प्रश्न तेरह, इनमें से कौन सा विसर्पी लता का उदाहरण है? ए मनी प्लांट, बी घिया की बेल, सी तरबूज की बेल, डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है डी इनमें से कोई नहीं। प्रश्न चौदह, प्रकाश संश्लेषण के समय पौधे किस गैस का उपयोग करते हैं? A oxygen, B nitrogen, C carbon dioxide, D उपरोक्त सभी। इसका सही उत्तर है सी कार्बन डाइऑक्साइड। प्रश्न पंद्रह, निम्नलिखित में से कौन सा विद्युत रोधक पदार्थ है? ए लोहा, बी चांदी, सी तांबा, डी रबड़। इसका सही उत्तर है डी रबड़। भाग है वस्तुनिष्ठ प्रश्न, प्रत्येक प्रश्न एक अंक का है। प्रश्न सोलह, समुद्र से नमक डैश विधि द्वारा प्राप्त किया जाता है। इसमें आएगा वाष्पीकरण। प्रश्न सत्रह, ऐसे पदार्थ जिनके आर पार वस्तुओं को तो देख सकते हैं परंतु बहुत स्पष्ट नहीं देखा जा सकता, उन्हें डैश कहते हैं। इसमें आएगा पारभासी। प्रश्न अठारह, मछली के डैश होते हैं जो उसे जल में श्वास लेने में सहायता करते हैं। इसका सही उत्तर है गिल। प्रश्न उन्नीस, नमक और चीनी को निष्पावन विधि द्वारा पृथक करते हैं। इसमें हमें सत्य और असत्य बताने हैं, तो ये सत्य है। प्रश्न बीस, घास की पत्तियों में समांतर शिरा विन्यास होता है, ये असत्य है। प्रश्न इक्कीस, प्रकाश सरल रेखा में गमन नहीं करता है, ये असत्य है। प्रश्न बाईस, गर्दन और सिर को जोड़ने वाली संधि का क्या नाम है? इसका नाम है धुराग्र संधि। प्रश्न तेईस, संजीवों द्वारा अपशिष्ट पदार्थ के निष्कासन प्रक्रम को क्या कहते हैं? उत्सर्जन कहते हैं। प्रश्न चौबीस, मिलान करें कॉलम ए का कॉलम बी से। ए दिया हुआ है विटामिन डी, इसका मिलान होगा तीसरे से रिकेटस। बी विटामिन ए, इसका मिलान होगा दूसरे से रतौंधी। सी लोह, इसका मिलान होगा पहले से अरक्तता। प्रश्न पच्चीस, मिलान करें कॉलम ए का कॉलम बी से। ए कैक्टस, इसका मिलान होगा दूसरे मरुस्थल से। बी चिड़िया, इसका मिलान होगा पहले से वायवीय। सी शेर, इसका मिलान होगा चार स्थलीय से। डी शार्क, इसका मिलान होगा तीन जलीय से। भाग गए अति लघु उत्तरात्मक प्रश्न छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस से लेकर तैंतीस तक मैंने अगले पृष्ठ पर हल करके दिखाया है। प्रश्न तीस से लेकर इकतालीस तक मैंने अगले पृष्ठ पर हल करके दिखाया है। प्रश्न बयालीस, तैतालीस और चवालीस, इनको भी मैंने अगले पृष्ठ पर हल करके दिखाया है। प्रश्न छब्बीस, चुंबक के कोई दो गुण लिखिए। उत्तर, नंबर एक, स्वतंत्र चुंबक सदैव उत्तर दक्षिण दिशा में रहता है। नंबर दो, उत्तर दक्षिण व दक्षिण दक्षिण ध्रुव एक दूसरे को आकर्षित करती है। नंबर तीन, उत्तर दक्षिणी ध्रुव एक दूसरे को आकर्षित करती है। प्रश्न सत्ताईस, रुई का ढेर जल में क्यों सिकुड़ जाता है? उत्तर, रुई को जल में डालने पर इसमें विद्यमान सारी हवा निकल जाती है और रुई सिकुड़ जाती है। प्रश्न अट्ठाईस, वसा के चार जंतु स्रोतों के नाम लिखिए। उत्तर, गाय, भैंस, बकरी, भेड़, मछली। प्रश्न उनतीस, पारदर्शी पदार्थ क्या होते हैं? उदाहरण सहित लिखें। उत्तर, जिस पदार्थ में से प्रकाश गुजर सके उस पदार्थ को पारदर्शी पदार्थ कहते हैं, जैसे कांच, हवा, पानी। प्रश्न तीस, पंकिल जल के किसी नमूने से आप स्वच्छ जल कैसे प्राप्त करेंगे? उत्तर, पंकिल जल के नमूने को कुछ समय बिना हिलाए छोड़ देते हैं। कुछ समय बाद मिट्टी के कण भारी होने के कारण नीचे तल पर बैठ जाते हैं, तब जल को अलग कर लिया जाता है। प्रश्न इकतीस, हमारी कोहनी पीछे की ओर क्यों नहीं मुड़ सकती? उत्तर, कोहनी पीछे की ओर नहीं मुड़ सकती क्योंकि इसमें हिंज संधि है। प्रश्न बत्तीस, आवर्ती गति के दो उदाहरण लिखिए। उत्तर, झूले पर बैठे बच्चे की गति, एक उछलती गेंद। प्रश्न तैंतीस, विद्युत चालक पदार्थ क्या होते हैं? उत्तर, वे पदार्थ होते हैं जिनसे होकर विद्युत धारा सरलता से प्रवाहित होती है। प्रश्न चौंतीस, छाया क्या होती है? क्या छाया को बिना प्रकाश के देख सकते हैं? क्यों अथवा क्यों नहीं? उत्तर, छाया जब किसी प्रकाश स्रोत के सामने कोई अपारदर्शक वस्तु आ जाए तो वस्तु के पीछे का वह भाग जहां प्रकाश नहीं पहुंचता छाया कहलाती है। हमें अंधेरे में छाया दिखाई नहीं देती क्योंकि छाया देखने के लिए प्रकाश की आवश्यकता होती है। प्रश्न पैंतीस, अनुकूलन किसे कहते हैं? उदाहरण सहित स्पष्ट करें। उत्तर, किसी जंतु के शरीर में पाई जाने वाली वे विशेषताएं जो उसे प्रतिकूल दशाओं में जीवित रखती है अनुकूलन कहलाती है। पक्षी, छिपकली, मनुष्य आदि इसके उदाहरण हैं। प्रश्न छत्तीस, दिशा निर्धारण में कंपास का किस प्रकार प्रयोग होता है? उत्तर, कंपास में एक चुंबकीय सुई होती है जो स्वतंत्र रूप से घूम सकती है। जब कंपास को किसी स्थान पर रखा जाता है तो चुंबकीय सुई उत्तर दक्षिण दिशा में संरेखित हो जाती है।
प्रश्न सैंतीस, वायुमंडल में गैसों के आदान प्रदान में पौधों तथा जंतु एक दूसरे की किस प्रकार सहायता करते हैं? उत्तर, पौधे प्रकाश संश्लेषण के द्वारा CO2 यानी कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं और वायुमंडल में ऑक्सीजन छोड़ते हैं, जबकि जानवर श्वसन के दौरान ऑक्सीजन लेते हैं और CO2 छोड़ते हैं। इस प्रकार आदान प्रदान कर एक दूसरे की मदद करते हैं। प्रश्न अड़तीस, निस्तारण और निस्पंदन के बीच अंतर स्पष्ट करें। उत्तर, निस्तारण एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके द्वारा विलयन में जमा ठोस से एक तरल परत को हटाकर मिश्रण को अलग किया जाता है। निस्पंदन किसी मिश्रण में से विशेष अवयवों को फिल्टर द्वारा अलग करने को निस्पंदन कहते हैं। प्रश्न उनतालीस, मूसला और जकड़ा जल के बीच अंतर लिखकर चित्र सहित स्पष्ट करें। उत्तर, मूसला जड़, इसके अंदर एक मुख्य जड़ पाई जाती है, यह लंबाई के अनुपात में बढ़ती है और इसमें शाखाएं पाई जाती हैं। जकड़ा जड़ में इसमें मुख्य जड़ का अभाव होता है, यह लंबाई और चौड़ाई दोनों तरफ बढ़ती है, इनमें शाखाएं नहीं पाई जाती हैं। प्रश्न चालीस, किसी चलती हुई साइकिल के पहिए तथा चलते हुए छत के पंखे की गति में समानता व असमानता बताएं। उत्तर, चलती साइकिल के पहिए और चलते हुए छत के पंखे की गति में समानता है कि दोनों में घूर्णन गति है, जबकि असमानता यह है कि साइकिल का पहिया स्थानांतरण गति करता है और छत का पंखा स्थानांतरण गति नहीं करता है। प्रश्न इकतालीस, प्रजनन क्या होता है? क्या सभी जीव प्रजनन करते हैं? उदाहरण सहित बताइए। उत्तर, अपने ही समान लक्षणों वाले जीव को उत्पन्न करने की घटना प्रजनन कहलाती है। हाँ, सभी जीव प्रजनन करते हैं। इसके तीन उदाहरण हैं, माइटोसिस, बीजाणु निर्माण और वानस्पतिक निर्माण। प्रश्न बयालीस, अभावजन्य रोग किसे कहते हैं? किन्हीं तीन अभावजन्य रोगों के नाम तथा लक्षण लिखें। उत्तर, पोषक तत्वों की कमी वाला भोजन खाने से होने वाले रोग अभावजन्य रोग कहलाते हैं। रतौंधी, बेरी बेरी इसके रोग रोगों में आते हैं। प्रश्न तैंतालीस, केंचुआ और मछली किस प्रकार गति करते हैं? स्पष्ट करें। मछली इसकी आकृति धारा रेखीय होती है, इसका सिर व पूंछ पतले व नुकीले होने के कारण तैर सकती है। केंचुआ यह अपने शरीर के पश्च भाग को भूमि में जकड़े रखता है और अग्रभाग को फैलाता है। बाद में वह आगे भूमि को पकड़ता है और पीछे भूमि को छोड़ देता है। प्रश्न चवालीस, कै शाक व झाड़ी के दो उदाहरण। शाक के हैं मक्का, पालक, सरसों, मटर और बैंगन। झाड़ी के हैं गुलाब, बेर, करौंदा आदि। ख स्थलीय आवास, ये हैं वन, घास के मैदान और मरुस्थल।
तो यहाँ पर हमारा यह प्रश्न पत्र का कार्य पूरा हो गया है। अगली वीडियो में मैं इसी तरह से और भी प्रश्न पत्र लेकर आऊँगी। तो आपको मेरी ये वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.